नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे अंधेरे में कविता। आज इसका भाग तीन कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये कविता किसकी है। गजानन माधव मुक्तिबोध की कविता है और चाँद का मुँह टेढ़ा जो काव्य संग्रह है उसमें संकलित है। अंधेरे में ये एक लंबी कविता है और फैंटेसी पर आधारित है। कवि का अंतर्मन जो विचारों से घिरा हुआ है वही विचार इस कविता के माध्यम से अभिव्यक्त किए गए हैं। तो आइए आज इसका भाग तीन करते हैं। भाग दो मैं पहले करवा चुकी हूँ, वो दोनों ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मैं डाल दूंगी, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। तो आइए आज का देखते हैं कवि क्या कहते हैं। समझ न पाया कि चल रहा स्वप्न या जागृति शुरू है। कवि क्या कहते हैं कि समझ न पाया कि सपना चल रहा है या मैं या मैं जागा हुआ हूँ, क्योंकि कवि के मन में जो विचार आ रहे हैं उसके बारे में कवि भ्रमित हैं। जो कवि हैं मुक्तिबोध, ये सिविल लाइन में स्थित अपने कमरे में लेटे हुए हैं और अपने विचारों में मग्न हैं। वहाँ पर अपने विचारों से ये इतना घिरे हुए हैं कि ये निर्णय ही नहीं कर पा रहे कि वो सो रहे हैं या वो जाग रहे हैं। वो देखते हैं कि कमरे में दिया जल रहा है, पीता लोक प्रसार में काल चल रहा है। काल यानी समय, पीतालोक यानी पीले रंग का प्रकाश का प्रसार वहां पर हो रहा है। चारों ओर पीला प्रकाश फैला हुआ है दिए के कारण, और इसमें समय जो है वो अपनी गति से चल रहा है। आसपास फैली हुई जग आकृतियां लगती है छपी हुई जड़ चित्रकृतियों सी, अलग वह अलग वह दूर दूर निर्जीव। कवि को क्या लगता है कि चारों ओर संसार की जग यानी संसार की अनेक आकृतियां हैं जो कुछ निर्जीव हैं और कुछ जड़, यानी निर्जीव का मतलब क्या है, कुछ जड़ हैं और कुछ ऐसी है जो चित्रकृतियों सी है, यानी कुछ सजीव है और कुछ निर्जीव है। सब अलग-अलग दूर-दूर बिखरी हुई हैं, निर्जीव आकृतियां, जड़ आकृतियां सी वो दिखाई देती हैं। यह सिविल लाइंस है। कवि कहते हैं कि ये सिविल लाइंस है जहां मैं अपने कमरे में यहाँ पड़ा हूँ। आंखें खुली हुई हैं, पीटे गए बालक सा मार खाया चेहरा। इन पंक्तियों से ये हमें ज्ञात होता है कि कवि कहाँ पर है, अपने कमरे में, और कमरा कहाँ है, सिविल लाइंस में। लेकिन कवि ये बात कहना चाहते हैं कि आंखें खुली हुई है, कि ये केवल सपना मात्र नहीं, मेरी आंखें खुली हुई है। पीटे गए बालक सा, जैसे एक छोटे बच्चे को पीट दिया जाता है, मार खाया चेहरा, और मेरा चेहरा जैसे एक छोटे बच्चे को अभी अभी मारा गया हो, उसकी गाल पर पिटाई की गई हो, वैसा ही चेहरा उदास और इकहरा, वैसा ही उदास और निराशा से भरा हुआ और मुरझाया हुआ चेहरा कवि का है। स्लेट पट्टी पर खींची गई तस्वीर, भूत जैसी आकृति, क्या वह मैं हूँ? मैं हूँ, कवि स्वयं से ही प्रश्न कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि मानो स्लेट पट्टी पर, स्लेट पट्टी जो स्लेट, स्लेटी रंग की जो पट्टी होती है जिस पर हम लिखते हैं, कि स्लेट पट्टी पर कोई भूत जैसी आकृति की तस्वीर खींच गया है। कवि उसे देखकर सोच रहा है कि क्या वो स्वयं है या वो कोई अन्य है। तो इन पंक्तियों में कवि स्वयं अपने अस्तित्व को पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। प्रतीकात्मक शब्दावली का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि यहाँ पर उपमा अलंकार हुआ है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग अनेक स्थानों पर किया गया है। बालक सा, यहाँ कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार और मुक्त छंद है, ये आप ध्यान में रखें। रात के दो हैं, दूर दूर जंगल में सियारों का हो हो, पास पास आती हुई गहराती गूंजती किसी रेलगाड़ी के पहियों की आवाज़, किसी अनपेक्षित असंभव घटना या भयानक संदेह, अचेतन प्रतीक्षा, कहीं कोई रेल एक्सीडेंट न हो जाए। किस समय की बात यहाँ पर कवि कर रहे हैं? रात के दो, यानी रात के दो बज चुके हैं। दूर दूर जंगल में जो जंगली सियार हैं या जंगली जानवर है, उनके कूकने की, उनके हो हो की आवाज़ें आ रही है और पास पास आती है गहराती और गूंजती, और ऐसे लगता है कि वो आवाज़ें धीरे धीरे गहरी होती हुई जा रही है, गूंज रही है और पास आ रही है। किसी रेलगाड़ी के पहियों की आवाज़ भी कवि को सुनाई देती है और कवि के मन में वो जो आवाज़ें हैं उनसे क्या किसी अनपेक्षित असंभव घटना का भयानक संदेह उत्पन्न कर रही है जिसकी आशा नहीं की जा रही, ऐसी किसी असंभव और भयानक यानी ना होने वाली घटना का संदेह कवि के मन में उत्पन्न हो रहा है। अचेतन प्रतीक्षा, कहीं कोई रेल एक्सीडेंट न हो जाए, कि मन में ऐसे लगता है कि चिंता है और प्रतीक्षा किसकी, एक ऐसी अनहोनी की, और वो अनहोनी क्या है कि कहीं कोई रेल का एक्सीडेंट ना हो जाए। चिंता के गणित अंक आसमानी स्लेट पट्टी पर चमकते खिड़की से दिखते हैं, और वो चिंता का भाव कवि कहाँ से देख रहे हैं? खिड़की से दिखने वाला जो आसमान है वो उसे स्लेटी रंग का आसमान स्लेट पट्टी के समान दिखाई देते हैं, और वो घटनाएँ उसे, वो गणित के अंक उसे कौन सी जो चिंता की लकीरें हैं वो उसे आसमान की स्लेट पट्टी पर चमकती हुई दिखाई देती है तारों के रूप में।
तो यहाँ पर चाक्षु और श्रव्य बिंब का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। रेलगाड़ी के पहियों की जो आवाज़ है, वो देखें तो यांत्रिक सभ्यता का प्रतीक है, जिसके कारण समाज में हमेशा दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। यहाँ केवल रेलगाड़ी व्यक्ति विशेष या व्यक्तियों के समूह को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाने का कार्य नहीं कर रही, बल्कि प्रतीकात्मक रूप में, रूप से इसका इस्तेमाल किया गया है कि हमारी यांत्रिक सभ्यता यानी यंत्रों से जो हमारी सभ्यता सुसज्जित हो जा रही है या हमारी सभ्यता में जो यांत्रिकता बढ़ती जा रही है, जिसके कारण हमेशा समाज में किसी न किसी दुर्घटना की संभावना हमेशा बनी रहती है। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो मुक्त छंद का प्रयोग किया गया है। हाय हाय तालस्ताए कैसे मुझे दिख गए सितारों के बीच बीच घूमते व रुकते पृथ्वी को देखते। यहाँ पर कवि किसकी बात कर रहे हैं? टॉलस्टाई की बात कर रहे हैं। तालस्ताई तालस्ताई यहाँ पर कौन है? जो मानवतावादी साहित्यकार हुए हैं, उनकी बात यहाँ पर कवि कर रहे हैं। और कवि क्या कहते हैं कि चिंतन में लीन होते हुए जब उन्होंने आकाश की ओर देखा तो सितारों के बीच में उन्हें कौन दिखाई दिया? तालस्ताई। और वो क्या कर रहे हैं? वहाँ घूमते, कभी घूम रहे हैं, कभी रुक रहे हैं और ऐसे में वो पृथ्वी को देख रहे हैं, धरती को देख रहे हैं। शायद तालस्ताई नुमा कोई वह आदमी और है, लेकिन तभी कवि के मन में विचार आता है कि हो सकता है कि तालस्ताई जैसे दिखने वाला वो आदमी कोई और हो। यहाँ उस व्यक्ति का संबंध कवि की अंतरात्मा से है, क्योंकि जो कवि है उसके अंतर्मन में भी वैसे ही भाव है जैसे कि किसी समय तालस्ताई के मन में आए होंगे, क्योंकि वो तालस्ताई कौन है? मानवतावादी साहित्यकार हैं। तो कवि के मन में भी तो मानवतावादी विचार हैं, इसीलिए कवि कहते हैं कि हो सकता है कि वो कोई और हो, यानी स्वयं उसी का प्रतिबिंब हो, जिसका संबंध कवि के अंतर्मन के आखिरी कोने से हो, यानी मेरे किसी भीतरी धागे का आखिरी छोर वह है। भीतरी धागा कौन सा? जो अंतर्मन है, उसके अंतर्मन में जो विचारों के धागे हैं उसका आखिरी किनारा, किनारे से उसका संबंध हो। तो यहाँ पर कवि क्या कहते हैं कि अनलिखे मेरे उपन्यास का केंद्रीय संवेदन दबी हाय हाय नुमा शायद तालस्ताए नुमा। तो क्या क्या कहना चाहते हैं यहाँ पर कि वो चेहरा कौन है? मेरे ना लिखे गए उपन्यास की संवेदना के रूप में। अनलिखे यानी जिस उपन्यास को मैं अभी तक नहीं लिख पाया हूँ उसकी केंद्रीय संवेदना यानी मूल जो भाव है, केंद्रीय जो भाव है उसके रूप में दिखाई देता है। जो तालस्ताई के उपन्यास है वो युद्ध और शांति के कारण ही अधिक लोकप्रिय हुए थे।
लेकिन अगर क्योंकि वो मानवतावादी थे, कवि भी मानवतावादी है, लेकिन वो शोषित समाज में रहते हुए इस अपने मानवतावादी उपन्यास की रचना नहीं कर पाए हैं। इसीलिए वो कैसा है, अनलिखा है, क्योंकि उनकी संवेदना इस सामाजिक व्यवस्था को देखते हुए दब कर रह गई है। इसीलिए कवि कहते हैं कि दबी हुई हाय हाय नुमा, यानी दबी हुई हाय हाय के समान है, और शायद वह आकार तालस्ताई के समान ही दिखाई भी देता है। तो यहाँ पर कवि ने ये स्वीकार किया है कि रूसी साहित्यकार तालस्ताई तालस्ताई से वो अधिक प्रभावित हैं और उनके जो जल उन्होंने जो जन कल्याण को आधार बनाकर साहित्य की रचना की थी, उसका प्रभाव भी कवि के अंतर्मन पर दिखाई दे रहा है। प्रोसेशन प्रोसेशन क्या होता है? जुलूस। निस्तब्ध नगर के मध्य रात्रि अंधेरे में सुनसान किसी दूर बैंड की दबी हुई क्रमागत तान धुन कि जलूस जलूस किसका है? निस्तब्ध यानी जो बिल्कुल शांत है, चुप है, ऐसे नगर में मध्य रात्रि के अंधकार में चारों ओर जब सुना है, वीराना है, उसे किसी दूर बैंड की दबी हुई आवाज़ सुनाई देती है, उस बैंड की तान और धुन सुनाई दे रही है, किसको? कवि को। लेकिन इसके बारे में कवि के मन में प्रश्न उठता है कि प्रोसेशन प्रश्नात्मक शैली है, प्रश्न चिन्ह है, यानी कवि स्वयं से प्रश्न कर रहा है कि वो विचित्र प्रकार का जुलूस क्यों निकल रहा है जिसकी आवाज़ें उसे मध्य रात्रि में सुनाई दे रही हैं, जब चारों ओर काला अंधेरा छाया हुआ है, चारों ओर वीराना है, सभी लोग सोए हुए हैं। ऐसे में इस शांत वातावरण में ये किसका प्रोसेशन है, किसका जुलूस है? मंद तार उच्च निम्न स्वर स्वप्न, उदास उदास ध्वनि तरंगे हैं गंभीर दीर्घ लहरियाँ। तो यहाँ पर जो बैंड की धुन है वो कभी ऊँची हो जाती है, मंद तार उच्च निम्न स्वर स्वप्न कि कभी वो धुन ऊँची हो जाती है, कभी मंद हो जाती है, नीची हो जाती है। उसके स्वर स्वर कैसे लगते हैं? स्वप्न के समान लगते हैं, जैसे सपने में कुछ लहरियाँ उत्पन्न हो रही हो वायुमंडल में, ऐसी। और वो लहरियाँ कैसी हैं? उदास उदास ध्वनि तरंगे हैं, गंभीर है, दीर्घ लहरियाँ हैं कि लंबी लंबी स्वर लहरियाँ वायुमंडल में तैर रही हैं, लेकिन वो कैसी हैं? उदासी से भरी हुई। गैलरी में जाता हूँ, देखता हूँ रास्ता, वह कोलतार पथ अथवा मरी हुई खींची हुई कोई काली जीवा, बिजली के द्युतिमान दिए सा मरे हुए दांतों का चमत्कार नमूना। कवि क्या कहते हैं कि वो गैलरी में जाते हैं और जलूस के रास्ते को देखते हैं, लगता है कि वो रास्ता पक्की सड़क है, कोलतार पथ, कोलतार यानी कोलतार से बना हुआ मार्ग है, रास्ता है या पक्की सड़क है।
मरी हुई खींची हुई कोई काली जीभ अथवा किसी मरे हुए व्यक्ति की खींची हुई काली जीभ है। जब काली सड़क के आसपास बिजली के बल्ब प्रकाशमान होते हैं, बिजली के द्युतिमान दिए, यानी बिजली के चमकते हुए दिए यानी बल्ब जब प्रकाशमान होते हैं तो कवि क्या विचार करता है कि ये बल्ब नहीं, मरे हुए दांतों का चमत्कार नमूना है। कि ये बल्ब नहीं, बल्कि किसी मृतक के खुले मुँह के दांत है जो कि चमक रहे हैं। क्योंकि यहाँ जो लंबा मार्ग है, जो सड़क है, उसको खींची हुई जीभ कहा है। उस जीभ के आसपास चमकते हुए बल्ब उसे कैसे लगते हैं? जैसे कि खुले मृतक के खुले मुँह में चमकते हुए दांत हैं। कवि के कहने का भाव क्या है कि आधी रात्रि के अंधकार में चारों ओर उदासी है, गंभीरता और सूनापन है। तो यहाँ पर कवि के मन में जो निराशा और उदासी है, उस भाव को इन पंक्तियों में उकेरा गया है या चित्रित किया गया है। किंतु दूर सड़क के उस छोर शीत भरे थर्राते तारों के अंधियाले तल में नील तेज उद्भास पास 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 आ रहा इस ओर। कवि ये बताना चाहते हैं कि दूर जो बैंड की ध्वनियाँ सुनाई दे रही हैं, काली पक्की सड़क जिसे उन्होंने काली जीभ के समान कहा है और कवि यहाँ पर कहते हैं, किंतु दूर सड़क के उस छोर जो काली जीभ के समान पसरी हुई सड़क दिखाई देती है, उसके दूसरे किनारे शीत शीत भरे थर्राते तारों के अंधियाले तल। किनारे पर जो अंधकार में चमकते तारे हैं, टिमटिमाते थर्राते चमकते हुए तारे हैं, वो ऐसे लगता है जैसे अंधकार में कांपते से लगते हैं, अंधियाले तल में। क्या है, शीत से, सर्दी से भरे हुए थर्रा रहे हैं, कांप रहे हैं। नील तेज उद्भास, उद्भास यानी चमकना। घने अंधकार में उनकी नीली तेज रोशनी की जो चमक है वो स्पष्ट दिखाई दे रही है। पास पास आ रहा है इस ओर, और ये नीला प्रकाश धीरे धीरे कवि के पास आ रहा है। दबी हुई गंभीर स्वर स्वपन तरंगे, शतध्वनि संगम संगीत, उदास तान धनु धुन समीप आ रहा है। इस संगीत में अगर देखें तो इस संगीत का जो स्वर है वो कैसा है? वो गंभीर है, दबी हुई गंभीर, उसमें दबा हुआ क्या है? गंभीरता का भाव है। मानो ये एक उदास तान धुन है, एक उदासी से भरी हुई धुन है। ये स्वर स्वपन तरंगे जो धीरे धीरे कवि के पास आ रही हैं, ऐसे लगता है कि बैंड के जो संगीत में सैकड़ों ध्वनियाँ मिली हुई हैं, लेकिन इस धुन में विशेष प्रकार की क्या है? उदासी है, जो सुनने वाले के मन को भी उदास बना देती है। तो धीरे धीरे ये उदास धुन कहाँ आ रही है? कवि के समीप आ रही है।
और अब गैस लाइट पांतों की बिंदु छिटकी, बीचों बीच उनके सांवले जुलूस का सा कुछ दिखता। और अब गैस लाइट नीलाई में रंगे हुए अपार्थिव चेहरे, बैंड दल, उनके पीछे काले काले बनवा बलवान घोड़ों का जत्था दिखता, घना व डरावना अवचेतन ही जुलूस में चलता। अब कवि को क्या दिखता है? गैस लाइट पांतों की बिंदु छिटकी। ये गैस लाइट की जो पंक्तियाँ हैं, पांतों यानी पंक्तियों के जैसे बिंदु छिटक दिए गए हों, बिखेर दिए गए हों, छिटकी हुई बिखरी हुई गैस लाइटों की पंक्तियाँ अब उसे दिखाई देती हैं। उसके बीचों बीच उनके सांवले जुलूस सा कुछ दिखता है और चारों ओर जो गैस लाइटों की पंक्तियों के बिंदु दिखते हैं, उनके बीचों बीच सांवले जुलूस के समान उसे कुछ दिखता है। और अब गैस लाइट नीलाई में रंगे हुए अपार्थिव चेहरे और गैस लाइट के नीले रंग में रंगे हुए अपार्थिव चेहरे, अपार्थिव यानी अमानवीय चेहरे, बैंड दल उनके पीछे पीछे काले बलवान घोड़ों का एक जत्था भी दिखता है, घना व डरावना अवचेतन ही है। और कवि को ये लगता है कि जो ये घना और डरावना जुलूस उसे दिख रहा है, ये जुलूस बाहर ना होकर उसके अवचेतन मन में ही चल रहा है। कवि अवचेतन ही जुलूस में चलता है, यानी कवि का जो अवचेतन है, यानी वो मानसिक रूप से इस जुलूस को देख रहा है। कवि स्वयं से प्रश्न करते हैं कि ये शोभा यात्रा किसी ऐसी जगह तो नहीं, या कहीं ऐसा तो नहीं कि मरे हुए लोगों की शोभा यात्रा है अथवा किसी मृत व्यक्ति की शोभा यात्रा है, ऐसा विचार कवि में मन में आता है। क्या शोभा यात्रा किसी मृत्यु दल की? अजीब, दोनों ओर नीली गैस लाइट पांत, रही जल रही जल, नींद में खोए हुए शहर की गहन अवचेतना में हलचल पाताली तल में चमकदार सांपों की उड़ती हुई लगातार लकीरों की वारदात। तो कवि क्या कहते हैं कि ये जो शोभा यात्रा है, कवि के मन में ये भय उत्पन्न होता है कि ये किसी मृत व्यक्ति की शव यात्रा या मृत मृत दल की तो शोभा यात्रा नहीं है। बड़ा ही अजीब लगता है कवि को, उसके अंतर्मन में इस प्रकार विचार आते हैं कि कहीं यह उसके अवचेतन मन में ही तो जुलूस नहीं चल रहा है। और ये जुलूस कवि को ऐसे लगता है कि जैसे दोनों ओर नीली गैस लाइट की पंक्तियाँ हैं जो जल रही हैं, नींद में सारा शहर खोया हुआ है, सारा शहर गहन अवचेतना अवस्था में है, यानी नींद में डूबा हुआ है, चारों ओर हलचल है। ये जैसे पाताली तल में, और हलचल कैसे, जैसे पाताल लोक में चमकदार सांपों की उड़ती हुई लगातार लकीरों की वारदात।
जैसे पाताल लोक में सांपों की उड़ती हुई पंक्तियाँ चमकती है और जल के भीतर लकीरों का निर्माण करती है, ये सब बिल्कुल वैसे ही नजर आ रहा है। उसी घटना के समान कवि को लगता है, क्योंकि सब नींद में डूबे हुए हैं, लेकिन कवि को नींद नहीं आ रही है। इसीलिए कवि क्या कहते हैं, सब सोए हुए हैं लेकिन मैं जाग रहा, देख रहा रोमांचकारी जादुई करामात। और ये जिस तरह की कल्पना मैं कर रहा हूँ, ये सब एक जादुई करामात है और मैं ये सब जादुई करामात, रोमांचकारी करामात इसीलिए देख पा रहा हूँ क्योंकि सब तो सो गए लेकिन मैं जाग रहा हूँ अपनी कल्पना के साथ, अपनी फैंटेसी के साथ। इसीलिए ऐसी कल्पनाओं का मैं आनंद ले पा रहा हूँ। विचित्र प्रोसेशन, गंभीर क्विक मार्च, कला बतू वाला काला जरीदार ड्रेस पहने चमकदार बैंड दल, अस्थि रूप, यकृत स्वरूप, उदर आकृति, आंतों के जाल से बाजे हुए दमकते हैं। विचित्र प्रोसेशन है, विचित्र यानी अनोखा जुलूस है। आधी रात्रि के समय इस तरह का जुलूस निश्चित है कि अनोखा ही जुलूस लगेगा। बड़ी गंभीरता के जल, साथ जुलूस में भाग लेने वाले क्विक मार्च करते हुए, तेजी से मार्च करते हुए क्या कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, अर्थात कदम से कदम मिलाकर तेज गति से चल रहे हैं। उन्होंने कला बतू वाले, कला बतू वाले काले जरीदार ड्रेस उन्होंने पहन रखे हैं, यानी उनकी वर्दी या उनके वस्त्र कैसे हैं, काले रंग के जरीदार वस्त्र हैं। सारा ही जो बैंड दल है वो कैसा है, चमकदार है, चमक रहा है। अस्थि रूप, उसमें से कुछ तो वाद्य यंत्र हड्डी के रूप में है, कुछ जिगर के यकृत या आकार वाले हैं, कुछ पेट के समान हैं और कुछ अंतड़ियों के जाल के, आंतों के जाल से बाजे हुए दमकते हैं। यानी अस्थि रूप, यकृत स्वरूप, उदर, आंतों के जाल के समान क्या है, जो बजाने वाले वाद्य यंत्र हैं वो उसी के समान बजते हुए या दमकते हुए, चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं। भयंकर गंभीर गीत स्वपन तरंगे उभारते रहते ध्वनियों के आवृत मंडराते पथ पर। लेकिन वो बाजे चमकते दमकते हुए क्या कर रहे हैं, भयंकर गंभीर गीत स्वर तरंगे उत्पन्न कर रहे हैं और उनसे भयंकर जो गीत या संगीत है वो उत्पन्न हो रहा है। बैंड से उत्पन्न होने वाली जो ध्वनियां हैं उनसे सुनसान सड़क पर वो ध्वनियां क्या कर रही हैं, आवृत यानी गोल घेरे में मंडराते हैं उस पथ पर। किस पर? जो सूना सूना पथ है, सुनसान सड़क है, उस पर एक गोल घेरे में जैसे चक्कर काट रहे हैं। लेकिन इन ध्वनियों को केवल कौन सुन सकता है? केवल कवि सुन सकता है, क्योंकि रात के अंधेरे में वही है जो जाग रहा है और बाकी सब क्या कर रहे हैं, सो रहे हैं। तो यहाँ पर कवि ने जुलूस के रहस्यात्मक और उसके गंभीर स्वरूप का वर्णन किया है।
बैंड के लोगों के चेहरे मिलते हैं मेरे देखे हुए से। लगता है उनमें कोई प्रतिष्ठित पत्रकार इसी नगर के बड़े बड़े नाम, अरे कैसे शामिल हो गए इस बैंड दल में? जैसे जैसे वो दल आगे निकलता है या जुलूस निरंतर आगे बढ़ता है आधी रात्रि के समय, कवि को लगता है कि जुलूस में जो बैंड बजाने वाले लोग हैं, वो ज़्यादातर कवि ने देख रखे हैं उन लोगों को। वो ध्यान से देखता है तो उसे लगता है कि ये तो सब जाने पहचाने चेहरे हैं, उनको वो अच्छी प्रकार से जानता है। कवि अनुमान लगाता है कि कुछ तो इसमें से प्रतिष्ठित पत्रकार हैं, जो प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुके हैं, जो बहुत मान सम्मान प्राप्त कर चुके हैं, वो पत्रकार हैं। उनको नाम, उनके नाम तो बहुत बड़े हैं। बड़े बड़े नाम कैसे शामिल हो गए इस बैंड समूह में? कवि को ये, कवि के मन में ये भाव आता है कि वो तो बड़े बड़े लोग थे, फिर इस बैंड दल में वो कैसे शामिल हो गए? उनके पीछे चल रहा संगीत नोकों का चमकता जंगल, चल रही पदचाप ताल बद दीर्घ पांत। और उन जाने पहचानों के चेहरों के पीछे पीछे संगीन नोकों का चमकता जंगल, यहाँ संगीन आएगा। संगीन का मतलब क्या है? बंदूकों की नोकों का चमकता हुआ जंगल, कि सभी बंदूक की नोक को ऊपर करके एक साथ चल रहे हैं तो वो चमकता हुआ, चमकती हुई एक जंगल के समान, यानी चारों तरफ़ बंदूक की नोक ही नोक दिखाई दे रही है, जो चमक रही है। और वो किसके किसके पास है? उस सेना के समूह के पास है। चल रही पदचाप तालबद्ध दीर्घ पांत, और वो लंबी लंबी पंक्तियाँ सभी अपने कदमों को तालबद्ध करके चल रही है, यानी एक साथ कदम ताल करते हुए आगे बढ़ रही हैं। उनके साथ टैंक दल है, मोर्टार है, आर्टिलरी, संद आदि अपने साथ लिए हुए हैं। सेना के सभी दस्ते तैयार हैं, यानी धीरे धीरे बढ़ रहा जुलूस भयावना। और इन सभी सभी जो टैंक दल, मोर्टार और आर्टिलरी आदि जो सेना के सभी दस्ते हैं, वो एक जुलूस के समान धीरे धीरे एक भयानक रूप लेकर आगे बढ़ रहा है। सैनिकों के पथराए चेहरे, जो सैनिक उसमें हैं, उनके चेहरे कैसे हैं? पत्थर के समान, यानी जड़ हो गए हैं, भावहीन चेहरे हैं, चिड़े हुए हैं, झुलसे हुए, बिगड़े हुए, गहरे, यानी वो कैसे लग रहे हैं? जो चिड़े हुए हैं, जो चिढ़ चुके हैं, झुलसे हुए हैं, बिगड़े हुए हैं, उनके चेहरों पर क्या है? गंभीरता छाई हुई है। कवि क्या कहते हैं? मैंने उन्हें पहले भी कहीं देखा था। और कवि के मन में एक विचार आता है कि मैंने इन्हें पहले भी कहीं देखा है, लेकिन इनके चेहरों पर प्रसन्नता का भाव नाम मात्र भी नहीं है, गंभीरता छाई हुई है। तो यहाँ पर पत्रकारों के लिए बैंड दल शब्द का प्रयोग बड़ा ही सटीक है, क्योंकि अधिकांश जो पत्रकार है वो सरकारी नीतियों और मंत्रियों के कहने का ही समर्थन करते हैं, बदले में उनसे अनेक प्रकार के लाभ प्राप्त करते हैं। यानी जो पत्रकार बंधु हैं वो बैंड दल के समान है, जो दूसरे की बताई गई धुन बजाते हैं, स्वयं सच्चाई का उद्घाटन नहीं करते या सच्चाई को उद्घाटित नहीं करते। जुलूस में भाग लेने वाले जो जन सैनिक हैं उनका वर्णन किया गया है, जो वस्तुतः शोषित वर्ग वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। शोषण अवस्था के नियमों का पालन करते करते उनकी इच्छाएँ मर चुकी हैं, उनके चेहरे मृत हो गए हैं, भावहीन हो गए हैं। अनुप्रास और उपमा अलंकार का सुंदर प्रयोग यहाँ पर किया गया है। शायद उनमें कई परिचित, उनके पीछे ये क्या कैवेलरी, काले काले घोड़ों पर खाकी मिलिट्री ड्रेस, चेहरे का आधा भाग सिंदूरी गेरुआ, आधा भाग कोलतारी भैरव आबदार, कंधे से कमर तक कारतूसी बेल्ट है तिरछा। कैवेलरी यानी यहाँ पर कैवेलरी क्या है, घुड़सवारी से, जो घुड़सवार सेना है। तो यहाँ कवि क्या कहना चाहते हैं कि जुलूस में जो भाग लेने वाले हैं, जब वो उनको ध्यान से देखते हैं तो शायद उनमें कई परिचित उसे नज़र आते हैं, जिनको पहले न पहले कहीं न कहीं कवि ने देखा हो। कुछ कवि के परिचित लोग हैं। कवि कहते हैं कि जुलूस के जुलूस के पीछे कौन चल रहा है, वो कौन है, कैवेलरी यानी घुड़सवार सेना है। काले काले घोड़ों पर सेना की जो खाकी ड्रेस पहने हुए लोग हैं वो सवार हैं और उनके चेहरे का आधा भाग कैसा है, सिंदूरी और गेरुए रंग का है, लेकिन आधा भाग कोलतारी भैरव है। कोलतार के समान, कोलतार क्या होता है, जिससे सड़क बनाई जाती है, काले रंग का जो पदार्थ होता है उसके समान काला और भयानक लग रहा है। आबदार से तात्पर्य क्या है, भयानकता से चमकता हुआ। उनके चेहरे बड़े ही चमकदार हैं। कंधे से कमर तक कारतूसों की तिरछी बेल्ट उन्होंने पहनी हुई है। तो घुड़सवार सेना का वर्णन किया है, जिनके सैनिकों के चेहरे बड़े चमकीले हैं, लेकिन वहां पर भाव कैसे हैं, डरावने, चमक कैसी है, डरावनी है। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो संदेह अलंकार का प्रयोग किया है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया है, चाक्षुक बिंब की योजना है। कमर में चमड़े के कवर में पिस्तौल, रोष भरी एकादृष्टि में धार है। कर्नल, ब्रिगेडियर, जन, जनरल, मार्शल कई और सेनापति, सेना अध्यक्ष चेहरे वे मेरे जाने बुझे से लगते हैं। उनके चित्र समाचार पत्रों में छपे थे, उनके लेख देखे थे, यहाँ तक कि कविताएं पढ़ी थी। भाई वाह। यहाँ पर कवि क्या कहते हैं कि जो घुड़सवार सेना के लोग हैं या सैनिक हैं, उन्होंने कारतूस की पट्टियां पहन रखी हैं, उनकी कमर में चमड़े के कवर में पिस्तौल हैं और जो कमर पर चमड़े का कवर लगा रखा है उसमें उन्होंने पिस्तौल डाल रखे हैं जो रोष भरी एकादृष्टि में धार हैं। और इसके साथ साथ उनके चेहरे पर क्या है, रोष है, क्रोध से भरी हुई जो एकादृष्टि है वो बड़ी ही तेज दृष्टि यानी तेज दृष्टि है और जिसमें कि क्या है वो बड़ी ही धार है, धार यानी पैनी है, तेज है। कर्नल है उसमें, ब्रिगेडियर है, जनरल है, मार्शल, सेनापति और सेना अध्यक्ष हैं। ये सभी चेहरे कवि के जाने पहचाने, ये चेहरे ये वे हैं वो जाने बूझे से लगते हैं, यानी कवि के जाने पहचाने हैं। इनके चेहरों को कवि ने समाचार पत्रों में देखा था या उनके चित्र छपे थे। कवि स्वीकार करते हैं कि उनके द्वारा लिखे गए लेख तक देखे थे, यहाँ तक कि उनकी कविताएं भी पढ़ी थी। भाई वाह। उनके कई प्रकार प्रकांड आलोचक, विचारक, जगमगाते कविगण, मंत्री भी, उद्योगपति और विद्वान, यहाँ तक कि शहर का हत्यारा कुख्यात डोमाजी उस्ताद बनता है बलबन। हाय हाय, यहाँ दिखते हैं भूत पिशाच काय। तो यहाँ पर कवि पुनः ये बताना चाहते हैं कि जो देखे हुए चेहरे हैं वो जाने पहचाने हैं। इस जुलूस में बड़े ही प्रसिद्ध या विख्यात आलोचक हैं, विचार करने वाले विचारक हैं, चिंतक हैं और इसके साथ साथ मंत्री, उद्योगपति और बहुत बड़े बड़े जो विद्वान हैं वो भी हैं। ये सभी क्या कर रहे हैं, इस जुलूस की शोभा बढ़ा रहे हैं। यहाँ तक कि कवि क्या कहते हैं कि शहर का नामचीन या कुख्यात हत्यारा डोमाजी उस्ताद भी इस जुलूस में भाग ले रहा है। इस हत्यारे की क्रूरता के किस्से तो सभी लोग जानते हैं। बनता है बलवन। कवि के कहने का भाव क्या है कि ये जानकर कवि को हैरानी भी हो रही है और दुख भी हो रहा है कि ये बदमाश उनके साथ क्यों चल रहा है। इसीलिए कवि ने यहाँ किस शब्द का प्रयोग किया है, हाय हाय शब्द का प्रयोग किया है। तो कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि ये जो शोषणकारी व्यवस्था है इसमें ना केवल सरकारी अधिकारी मिले हुए हैं बल्कि नगर के जो नामची गुंडे और बदमाश है वो सब भी मिलकर गरीबों का शोषण कर रहे हैं। कवि ने आज के जो साहित्यकार हैं, आलोचक हैं, मंत्री हैं, उद्योगपति हैं, उन पर भी करारा व्यंग्य इन पंक्तियों के माध्यम से किया है। कवि क्या कहते हैं कि यहाँ दिखते हैं भूत पिशाच और ये सब लोग जो दिन के उजाले में कुछ और नजर आते हैं लेकिन रात के अंधेरे में इस जुलूस में कैसे भूत पिशाच के समान नजर आ रहे हैं, यानी इनका स्वरूप बदला हुआ दिखाई दे रहा है।
भीतर का राक्षसी स्वार्थ अब साफ उभर आया है और इस जुलूस में जो ये नामचीन लोग हैं, इनके भीतर छुपा हुआ जो स्वार्थ का भाव है वो स्पष्ट दिखाई दे रहा है। छिपे हुए उद्देश्य यहाँ निखर आए निखर आए हैं। और इनके उद्देश्य कैसे हैं? जनता का शोषण करना, अपने स्वार्थ की सिद्धि करना, वो उद्देश्य यहाँ पर स्पष्ट हो रहे हैं। यह शोभा यात्रा है किसी मृत दल की, विचारों की फिरकी सिर में घूमती है। इतने में प्रोसेशन में से कुछ मेरी ओर आंखें उठी मेरी ओर भर। लेकिन कवि क्या कहते हैं कि यहाँ पर जो शोभा यात्रा है वो केवल शोभा यात्रा नहीं है, बल्कि किसकी है? मृत दल की, मरे हुए लोगों की। तो कवि को ऐसे लगता है कि यहाँ पर सब रात के अंधेरे में सब कैसे हैं? भूत पिशाच के समान है, मृत दल है। लेकिन कुछ लोग कवि के जो विचार हैं वो उसके सिर में घूमने लगते हैं, उसके मस्तिष्क में कौंधने लगते हैं। कवि को लगता है कि इस जुलूस में कुछ ऐसी आंखें भी है जो मेरी ओर देख रही है। क्रोधित आंखों से वो कवि को किस लिए देखते हैं? हृदय में मानो कि संगीन नोकों की घुस पड़ी बरबर। और कवि को ऐसे लगता है कि मानो उसके हृदय में संगीन की नोकें, यानी संगीन यानी जो लंबी बंदूक है उसके सामने की जो नोक है घुस गई है बर्बर यानी क्रूरता पूर्वक। सड़क पर उठ खड़ा हो गया कोई शोर। और कवि ये देखकर घबरा जाता है कि सड़क पर जैसे कोई शोर खड़ा हो गया, मारो गोली दागो रसाले को एकदम, कि मारो गोली और इसको क्या करो, इसको दागो, गोली मार दो। तो कवि को जुलूस में शामिल होने वाले जो लोग हैं बड़ी ही क्रूर दृष्टि से कवि को देखते हैं और शोर मचाते हुए क्या कहते हैं कि गोली मार दो। किसको गोली मारने की बात कर रहा है वो जुलूस? कवि को गोली मारने की बात कर रहा है। दुनिया की नज़रों से हटकर छिपे तरीके से हम जा रहे थे कि आधी रात अंधेरे में उसने देख लिया हमको, कि हम तो जो जुलूस के लोग हैं वो कहते हैं कि हम तो संसार से छिपकर चले जा रहे थे, आधी रात के अंधकार में उसने हमको देख लिया। किसने देखा? कवि ने। वह जान गया, वह सब मार डालो, उसको ख़त्म करो एकदम। रास्ते पर भागदौड़ थका पेल, गैलरी में भागा मैं पसीने से सराबोर। और कवि को ऐसे लगता है कि जो भीड़ है वो ये कह रही है कि इसे गोली मार दो क्योंकि इसने हमारी असलियत को जान लिया है। ये आदमी हमारे लिए क्या हो सकता है, खतरनाक सिद्ध हो सकता है, इसीलिए इसे गोली मारकर ख़त्म कर दो, जिंदा ना रहने दो।
इन लोगों के ऐसा कहते ही रास्ते पर एकदम से भगदड़ मच जाती है, धक्का मुक्की शुरू हो जाती है और लोग एक दूसरे पर गिरने पड़ने लगते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं। परंतु कवि गैलरी के मार्ग से दूसरी ओर भागने लगा। डर के मारे उसके शरीर में क्या हो गया? पसीने से सराबोर, उसका शरीर भीग गया, लेकिन फिर भी वो भागा चला जा रहा था। तो यहाँ पर कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि कोई पत्रकार या ईमानदार व्यक्ति समाज के शोषक, पूंजीपति और भ्रष्ट अधिकारियों या राजनीतियों, राजनीतिज्ञों के रहस्य को अगर जान लेता है तो शीघ्र ही उसे मृत्यु का शिकार बना दिया जाता है, यानी उसका अस्तित्व मिटाने का प्रयास किया जाता है। या आधुनिक युग की जो राजनीतिक वातावरण है उस पर करारा व्यंग्य किया गया है। एकाएक टूट गया स्वप्न, वह छिन्न भिन्न हो गए सब चित्र। जागते में फिर से याद आने लगा वह स्वप्न कि एकाएक वो सब जो सपना देख रहा था, वो जो अंतर्मन में विचारों की उथल पुथल मची थी, वो सब बिखर गए। जागते में फिर से याद आने लगा वह स्वप्न, फिर से याद आने लगे अंधेरे में चेहरे, और तब मुझे प्रतीत हुआ भयानक गहन मृत आत्माएँ इसी नगर की हर रात जुलूस में चलती। कवि को फिर याद आने लगा और वो सब अंधेरे के चेहरे उसे दिखाई देने लगे और कवि को ये प्रतीत होने लगा कि ये एक दिन की बात नहीं है, बल्कि ये मृत आत्माएँ मृत आत्माएँ किसकी हैं? जो समाज के व्यवस्थित समाज को चलाने की जो एक कड़ी है, उसके सभी जिम्मेदार लोगों की आत्माएँ मर चुकी हैं और वो मृत आत्माएँ इसी नगर में हर रात जुलूस में चलती हैं, जुलूस में निकलती हैं। परंतु दिन में बैठती हैं मिलकर करती हुई षड्यंत्र विभिन्न दफ्तरों, कार्यालयों, केंद्रों में, घरों में। हाय हाय, मैंने उन्हें देख लिया नंगा, इसकी मुझे और सजा मिलेगी। कवि कहता है लेकिन ये वही आत्माएँ हैं जो दिन में बैठती हैं और षड्यंत्र करती है। किसके खिलाफ? आम जनता के खिलाफ। अलग अलग दफ्तरों में, कार्यालयों में, केंद्रों में या अपने अपने घरों में बैठकर आम जनता के खिलाफ षड्यंत्र का काम करती हैं और रात को ये जुलूस के रूप में सड़क पर निकल आती हैं। हाय हाय, कवि कहते हैं कि मैंने उन्हें देख लिया नंगा, कि उनकी वास्तविकता को मैंने पहचान लिया और मुझे इसकी सज़ा अवश्य मिलेगी। तो यहाँ पर कवि ने जो तत्कालीन व्यवस्था है या व्यवस्था को चलाने वाले जो अधिकारी हैं, जो लोग हैं, जो राजनीतिज्ञ हैं, जो दफ्तरों और कार्यालयों में काम करने वाले कर्मचारी हैं, उन सभी पर करारा व्यंग्य किया है और वास्तविकता को उजागर करने का प्रयास किया है कि दिन में बैठकर ये षड्यंत्र रचते हैं और रात में सड़कों पर निकल जाते हैं। किस लिए? शोषण करने के लिए।
तो कवि कहते हैं कि मैंने उनकी वास्तविकता को पहचान लिया है और मुझे लगता है कि इसकी सज़ा भी मुझे ये अवश्य ही देंगे। और सज़ा कैसी? जो वास्तविकता को जान जाता है उसको ये भीड़ क्या करती है? मौत के घाट उतारने का, उतारने की कोशिश करती है। तो कवि के मन में ये भय है कि अब मुझे इसकी सज़ा अवश्य मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही। भाग तीन आज हमने पूरा किया। इसका दूसरा वीडियो मैं जल्द ही बनाऊंगी। तो इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।